नमस्कार, मैं विवेकानंद और आप देख रहे हैं news for nation. Lalu परिवार के बीच जो विवाद है वो थमने का नाम नहीं ले रहा है। जिस तरीके से tej pratap का जो प्रकरण है, जो विवाद है, वह सड़क से लेकर के थाने तक पहुंच गया है। अब एक बार फिर से rabri devi के खिलाफ एक मुकदमा दर्ज हुआ है। इस बार उनके समधी Chandrika Rai ने rabri devi और उनके एक बॉडीगार्ड पर शास्त्री नगर थाने में मुकदमा दर्ज कराया है। दरअसल जो Chandrika Rai हैं, जो लालू प्रसाद यादव के समधी हैं, उन्होंने rabri devi पर आरोप लगाया है कि उनकी बेटी का सामान जो है वो जबरन उनके यहाँ भिजवा दिया गया। जबरन उनकी बेटी का के रूम का ताला तोड़कर जो तमाम जो सामान हैं उनको जबरन उनके यहाँ भिजवाया गया है। जबकि उन्होंने मांग की थी कि जो सिर्फ कागजात है, जो पासपोर्ट है और जो मोबाइल है उस उसको देने की की बात हमने की थी, लेकिन rabri devi और उसके बॉडीगार्ड ने जबरन जो है तमाम जो aishwarya rai का सामान था उसे वापस कर दिया गया है। इसी को लेकर के Chandrika Rai जो लालू प्रसाद यादव के समधी हैं, उन्होंने patna के शास्त्री नगर थाने में आवेदन दिया है और rabri devi और उसके एक बॉडीगार्ड पर मुकदमा दर्ज करने के लिए आवेदन दिया है। इस आवेदन के बाद पुलिस अब छानबीन में जुट गई है। दरअसल बीती रात जिस तरीके से आनन फानन में aishwarya rai का पूरा सामान गाड़ी में लोड करके जो उनके पिता Chandrika Rai हैं उनके आवास पर भिजवा दिया गया। इसके बाद हाई लेवल ड्रामा हुआ। ड्रामे के बाद जो सामान है उसे लेने से Chandrika Rai ने इनकार कर दिया। तो दो गाड़ी में सामान भर करके भेजा गया था, तो अभी तक अभी तक वो सामान वहीं पर मौजूद है। ना तो rabri devi वापस ले रहे हैं, ना तो Chandrika Rai एक्सेप्ट कर रहे हैं। लिहाजा जो ड्राइवर है वहीं पर गाड़ी लगा करके वहीं पर बना हुआ है। तो कुल मिलाकर के कहें तो लालू परिवार के बीच हाई लेवल ड्रामा हो रहा है। tej pratap की पत्नी aishwarya rai से का जो तलाक प्रकरण है उसके बाद एक नया मोड़ रात में आया, जब पूरे सामान को लालू आवास से बाहर निकलवा दिया गया और उनके पिता तक भिजवा दिया गया। इसकी जानकारी लगने के बाद Chandrika Rai ने सीधे तौर पर rabri devi और लालू परिवार पर बड़ा आरोप लगाया है और कहा है कि यह बिल्कुल शर्म की बात है कि इस तरीके से इस तरह की ओछी हरकत जो है वो rabri devi की तरफ से किया जा रहा है। लेकिन जो Chandrika Rai हैं, जो tej pratap yadav के ससुर हैं, उन्होंने कहा है कि वे हार नहीं मानेंगे और इसकी लड़ाई जो है वे आगे भी जारी रखेंगे। और एक बार फिर से उन्होंने मुकदमा दर्ज करा दिया है। मैं बताऊं आपको, कुछ दिन पहले ही लालू परिवार जो rabri devi के आवास के बाहर हाई लेवल ड्रामा हुआ था, उनकी जो पतोहू हैं, जो tej pratap की पत्नी है, वो सड़क पर संग्राम की थी और जो rabri devi हैं उन पर आरोप लगाया था कि वे उन्हें प्रताड़ित कर रही हैं, उनके साथ मारपीट की गई। इसके बाद patna के महिला थाने में rabri devi और उनके समर्थ उनके जो बॉडीगार्ड हैं उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ। rabri devi के साथ साथ मीसा भारती पर भी मुकदमा हुआ और tej pratap yadav पर भी मुकदमा हुआ। हालांकि मुकदमा किए हुए करीब एक सप्ताह से अधिक हो गए, लेकिन बावजूद पुलिस अभी उस मामले में कुछ कार्रवाई, अग्रिम कार्रवाई जो है वो नहीं की है। इसी बीच रात में यह हाई लेवल ड्रामा हुआ और एक बार फिर से rabri devi पर इस बार उनके समधी Chandrika Rai ने मुकदमा दायर किया है। अधिक अपडेट्स के लिए देखते रहिए news4nation. नमस्कार।